जय श्री कृष्णा, Rachna Arts चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए laddu Gopal की बहुत ही सुंदर पोशाक लेकर आए हैं और पहले हम आपको बॉटम पार्ट बता रहे हैं। ये हमने इसकी लेंथ सिक्स इंच ली है और बॉटम पार्ट सिल के हमारा तैयार फाइव इंच का होगा। ठीक है, वन इंच फैब्रिक हमने सिलाई के लिए मार्जिन के लिए ऐड की है और जो इसकी चौड़ाई है, जो हम ड्रेस का घेर बना रहे हैं, इसकी चौड़ाई हमने वन मीटर ली है। फोल्ड होके ये ट्वेंटी है, बीस इंच है फोल्ड होकर, वैसे एक मीटर है ये। और अब हम वो टॉप पीस कट कर रहे हैं तो फैब्रिक को हमें फोर लेयर में फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हमने फैब्रिक फुल लेयर में फोल्ड की है। चौड़ाई फुल लेयर में फोल्ड करने के बाद चार इंच है। अब हम टॉप पीस की लेंथ ले रहे हैं। टॉप पीस की लेंथ हम साढ़े तीन इंच ले रहे हैं और टॉप पीस सिल के तैयार हमारा ढाई इंच का ये टॉप पीस सिल के तैयार होगा। हाफ इंच बॉटम पार्ट से फैब्रिक सिलाई में जाएगी और हाफ इंच ऊपर की तरफ से। तो इस तरह ये टॉप पीस हमारा टू एंड हाफ इंच का तैयार होगा। और अब हम जो ये फालतू की फैब्रिक है इसे हम कट कर लेंगे। अब यहाँ पे हम ऊपर की तरफ एक मार्क करेंगे जहाँ पे हम तीरा रखते हैं, वो हम ले रहे हैं सवा एक इंच। तो हमें यहाँ पे सवा एक इंच पे ऐसे मार्क करना है। और फिर हम आर्म होल्स की लेंथ रखेंगे एक इंच। देख लीजिए आप, एक इंच हमने आर्म होल्स की लेंथ ली है। और फिर हम ऐसे गोलाई कर देंगे। और फिर जो टॉप पीस की हम चौड़ाई रखेंगे यहाँ पर, वो हम डेढ़ इंच ले रहे हैं। और ऐसे लास्ट तक सीधी लाइन ड्रॉ कर दें इस तरह से। तो यहाँ पे हमने ऐसी सीधी लाइन ड्रॉ कर दी है। अब हम बाजू का बनाएंगे, हम इसे फुल बाजू का बना रहे हैं। तो ऐसे हम गोलाई करेंगे बाजू की, देख लीजिए, ताकि पहनने में आसानी हो, खिंचाव ना आए। तो इस तरह से हम बाजू की गोलाई करेंगे। और ये हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक ली है इधर की तरफ से सिलाई मार्जिन के लिए। सेम ऐसे ही आप दूसरी तरफ भी रखें। इस तरह से आप गोलाई कर लें और अब आप cutting कर लें। देख लीजिए बाजू की लेंथ शोल्डर से थ्री इंच है, हैं। और अब हम इसे कट कर रहे हैं। पहले हम इसे साइड से कट करेंगे, फिर जो बाजू की हमने ये एक्स्ट्रा फैब्रिक रखी है यहाँ से हमें इसे कट करना, फिर बॉटम पार्ट से बाजू की तरफ, और फिर सेकंड लाइन से हमने इसे कट कर लिया है। अब हम गले की गोलाई करेंगे तो हाफ इंच रखें सिर्फ फैब्रिक इस तरह से और गोलाई कर दें ऐसे। और एक पीस अलग कर लें, जो बैक पीस रहेगा बैक पीस को हमें अलग करना है। बैक पीस को आप अलग करें और फ्रंट पीस की आप cutting कर लें।
तो यहाँ पे हमने ये फ्रंट गले की cutting कर ली है, ये फ्रंट पीस है और बैक गले को हम कट करेंगे थोड़ी सी गोलाई के साथ ऐसे। और अब आप इसे सेंटर से भी कट कर लें। तो cutting हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम आपको इसे सिलना बता रहे हैं, हमें इसे सिलना है। तो पहले हम एक घेर वाले पीस को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे, सीधी तरफ हमें हाफ इंची से फोल्ड करना है और लेस रखनी है और सिलाई लगानी है। तो ऐसे आप किनारे पर सिलाई लगाएं। तो सिलाई लगाना भी हम आपको बता रहे हैं। ऐसे हम फैब्रिक को हाफ इंच सीधी तरफ फोल्ड करेंगे और लेस को हमें रखना है और सिलाई लगानी है। इससे वो एक ही बार में लेस लग जाती है, बार बार हमें इसे फोल्ड करना और फिर लेस नहीं लगानी। एक साथ हम इसे फोल्ड भी करते हैं और लेस भी लगा लेते हैं। इसके बाद आप दूसरी तरफ भी ये सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे हमने दूसरी तरफ भी ये सिलाई लगा ली है। बॉटम पार्ट पे हमने लेस लगा के तैयार कर ली है। अब हमें इसे साइड से फोल्ड करना है। तो इस तरह से आप इसे फोल्ड करें। सेम ऐसे आप दूसरी तरफ से भी इसे फोल्ड कर लें। और फिर हमें ऊपर की तरफ एक बड़े नंबर से सिलाई लगानी है पूरे पीस में। तो ये आसान तरीका रहेगा, इसमें हमें प्लेट्स नहीं भरनी है, जितनी हमें इसमें प्लेट्स चाहिए वो हम धागे को खींचकर कंप्लीट करेंगे। तो पहले आप बड़े नंबर से हाफ इंच की दूरी पर सिलाई लगा लें। पूरी फैब्रिक में हमें ये सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हमने ये सिलाई लगाई है। अब हम धागे को खींचेंगे। ध्यान रखें, एक तरफ आप इसमें नोट लगा लें और दूसरी तरफ से धागे को खींच लें, ताकि जब हम धागे को खींचें तो वो दूसरी तरफ से धागा ना निकले। तो ऐसे धागे को खींचते हुए हमें इसमें ऐसे प्लेट्स भर लेनी है। तो ये जो घेर है ये हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम ये टॉप पीस तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले हमें गले को फोल्ड करना है, तो हम इसमें थोड़ा सा कट लगाएंगे गले के सेंटर पे, जितना हमें इसे फोल्ड करना है। फिर आप इसे इस तरह से फोल्ड कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे हम गले को फोल्ड कर रहे हैं। इसके बाद दूसरे पीस को भी हम पहले साइड से फोल्ड करेंगे, फिर गले को फोल्ड कर लेंगे। तो वैसे ही आप इसे फोल्ड कर लें गले को, पहले गले को फोल्ड करें और फिर इसे ऐसे साइड से फोल्ड कर लें। जो हमने गले को सेंटर से कट किया था वहाँ से हमें इसे फोल्ड करना है। सेम ऐसे ही आप दूसरे पीस को भी फोल्ड कर लें। देख लीजिए, इस तरह से आपको दूसरे पीस को भी फोल्ड करना है। अब इस पीस को हम सीधा रखेंगे, दूसरे पीस को हमें बैक साइड की तरफ से रखना है और गले से हम सिल, सॉरी बाजू से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे आर्म शोल्डर तक।
तो ऐसे आप बाजू को सिलें और सिलाई लगा लें गले तक इस तरह से। सेम ऐसे दूसरे पीस को रखें उल्टी तरफ़ से और शोल्डर की तरफ़ से सिलाई लगाते हुए बाजू के बॉटम पार्ट तक हमें ये सिलाई लगानी है ऐसे। और इसके बाद अब हमें बाजू की मोहरी फोल्ड करनी है। तो अब बाजू की आप मोहरी फोल्ड करें पहले, जैसे सिंपल मोहरी फोल्ड करते हैं सेम ऐसे ही हमें इसकी मोहरी को फोल्ड करना है और सिलाई लगानी है। सेम ऐसे ही आप दूसरी मोहरी फोल्ड कर लें और सिलाई लगा लें। तो यहाँ पे हमने ये मोहरी फोल्ड कर ली है और सिलाई लगा ली है। अब हम साइड में ये सिलाई लगाएँगे। इस तरह से आप इधर की साइड में सिलाई लगाएँ और सेम ऐसे आप दूसरी तरफ़ भी ये सिलाई लगा लें। दोनों तरफ़ सिलाई लगाने के बाद अब आप इसे सीधा कर लें। तो यहाँ पे हमने टॉप पीस को सीधा किया है। अब हमें इस कर्व पीस लेना है जो हमने ये घेर तैयार किया है, अब इसे लेंगे और इसके बराबर धागे को खींचकर टॉप पीस के बराबर करना है और ऐसे रखते हुए आप इसमें पूरे में सिलाई लगा लें। हमने यहाँ पे ये सिलाई लगा ली है और जो कान्हा जी की ये पोशाक है ये कंप्लीट हो गई है, बहुत ही सुंदर बन के आई है, आप देख सकती हैं। यदि फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।